हेलो, यस बेटा, सभी जो भी कनेक्टेड है बताइए प्लीज कि मेरी आवाज क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है। Very good, good evening to all of you. सभी जो लोग मेरे से कनेक्टेड है और मुझे अच्छा लगा कि आप सभी मेरे साथ ये रिवीजन, अ, सीरीज अटेंड कर रहे हो लाइव मोड पे। अ, यस, ये आपके, अ, डिनर का टाइम है, मुझे पता है, और मैं ये चाहता हूँ कि आप घर पे बैठे-बैठे डिनर करते करते मेरा ये रिवीजन कंप्लीट कर लो। मैं आपको एश्योर करता हूँ कि मैं इस रिवीजन में सारा कंसेप्ट कवर करूँगा, हर कंसेप्ट को हम टच करेंगे। लेकिन मैं कह दूं कि ये सुपर फास्ट रिवीजन है, इसलिए जो भी स्टूडेंट आज ज्वाइन हुए हैं लेक्चर के लिए, तो बेटा फास्ट ट्रैक बूस्टर ये इन डेप्थ डिस्कशन था वो अलग है, और ये सुपर फास्ट रिवीजन है। ओके, इसमें मेरे से ये मत यहाँ पे, इसमें मैं आपके हर कंसेप्ट पे, ओके, जस्ट हर कंसेप्ट को कनेक्ट कर दूंगा, ब्रशअप कर दूंगा, जो आपको एग्जाम के लिए बहुत काम आएंगे। और मेरा ये रिवीजन जो मैं नोट्स दे रहा हूँ, charts, okay, as well as मेरे Questionnaire कर लो, दैट्स इनफ। इसके अलावा आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और मैं ये कह दूं कि ये चार चैप्टर तक इंट्रोडक्शन, supply, आरसीएम और कंपोजिशन स्कीम, ये चैप्टर तक कॉमन रिवीजन रहेगा फाइनल और इंटर का। उसके बाद में रिवीजन की वीडियो स्प्लिट हो जाएगी। इसलिए अभी आज का जो रिवीजन है वो दोनों स्टूडेंट्स के लिए है, जो फाइनल कर रहे हैं एज वेल एज जो इंटर कर रहे हैं, सीए, सीएमए, सीएस, सभी लेवल पे ये रिवीजन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। नेक्स्ट, नोट्स डाउनलोड आपको कैसे करना है इसका डिटेल मैंने मेरे लेक्चर ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो वन में बताया है, जिसकी Playlist आपको डिस्क्रिप्शन कॉलम में मिल जाएगी। अगर आप इस सेशन से ज्वाइन किए हो तो आप Playlist जरूर देखिएगा, आपको पहले सेशन ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो वन में सब कुछ मिल जाएगा। नेक्स्ट, आपको मैंने कहा था कि नोट्स के लिए स्पेशली चार्ट्स जो मैं कह रहा हूँ ये आपको ए फोर पेज पे प्रिंट आउट लेना है, और ए फोर पेज पे प्रिंट आउट तो आपको ये अच्छे से प्रिंट आउट आएगी। नेक्स्ट मैं आपको कह दूं कि ये सारे चार्ट्स आपको हमारे वेबसाइट पे र-, अ, ब-, अ, रजिस्टर करने के बाद आपके लॉगिन में मिलेंगे। लेकिन अभी हमारे वेबसाइट पे आज और कल थोड़ा सर्वर प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि हमने सर्वर शिफ्ट किया है, इसलिए कुछ बग्स आ रहे हैं जिसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स चार्ट्स डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं, ओके, परसों तक ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और मैं आपको ये कहना चाहूँगा, हाँ, जो अगर सर्वर से ले, हमारे इस लॉगिन से ले पा रहा है कोई दिक्कत नहीं, जो नहीं ले पा रहा है तो मैं डिस्क्रिप्शन कॉलम में जो यहाँ पे टेलीग्राम लिंक दी है, मोबाइल से वो टेलीग्राम लिंक कनेक्ट कीजिएगा ऐप डाउनलोड करके, जिसमें मैं हमारा नोट शेयर कर रहा हूँ और एज वेल एज यहाँ पे, अ, लिंक भी शेयर कर रहा हूँ जो यहाँ पे Questionnaire डिजिटल बुक की है, अ, और एमसीक्यू बुक की है। नाउ नेक्स्ट आपको कह दूं कि जो भी ये वीडियो पाँच दिन बाद, दस दिन बाद देख रहा होगा तब तक तो उनके लॉगिन में आ जाएगा। अदरवाइज टेलीग्राम लिंक के, ओके, आप अगर स्पेशल फीचर है उसमें टेलीग्राम में जाओगे तो उसमें स्पेशली डॉक्यूमेंट सर्च करके और डॉक्यूमेंट सर्च करके या लिंक सर्च करके या आप ऊपर थोड़ा ब्राउज करके जो है पुराने मैसेज देखकर आपको वो चार्ट्स मिल जाएंगे, एज वेल एज लिंक भी मिल जाएगी, चार्ट की पीडीएफ भी मिल जाएगी। आई होप आपके सारे क्वेश्चन सवाल यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। नाउ आज के वीडियो के बाद मैं Questionnaire इमीडिएट आधे घंटे में Questionnaire वीडियो भी अपलोड कर दूंगा फॉर फाइनल, और इंटर के लिए कल अपलोड कर दूंगा। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, यानी आप कल सुबह तक देखोगे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी Playlist भी अटैच कर दूंगा, सो that आपको Questionnaire के वीडियोस और, अ, फा-, फाइनल इंटर लेवल पे Questionnaires के वीडियोस मिल जाए। साथ साथ में मैंने आपको हमारी जीनी बुक, जिसे हम स्मार्ट डिजिटल जीनी बुक कहते हैं, उसका लिंक भी मैंने टेलीग्राम में शेयर कर दिया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करें। आर यू रेडी? जोर से बोलो यस सर। तो एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। ठीक है, तो चलिए आज हम स्टार्ट करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ supply. कल हमने देख लिया था इंटरस्टेट इंट्रास्टेट supply, आज हम स्टार्ट करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ supply. ठीक है, तो आ, यहां पे स्टार्ट करते हैं। अब थोड़ा स्पीड में मेरे साथ आ जाओ और नेक्स्ट 45 मिनट्स खाना खाते खाते या जस्ट मुझे सुनना है और कुछ नहीं करना है। ओके, और ये चार्ट्स आप जैसे ही प्रिंट आउट डाउनलोड करोगे एवरी कंसेप्ट मैंने कवर कर लिया है। तो नाउ सेक्शन 7 supply. ओके, तो इसमें हम क्या देखने वाले हैं, सेक्शन 7.2 और सेक्शन सॉरी सेक्शन 7.1 और सेक्शन 7.2। ओके, तो यहाँ पे supply जो है, supply ऑफ गुड्स और सर्विसेज। तो सबसे पहले हम गुड्स और सर्विसेज की डेफिनेशन देख लेते हैं।
गुड्स और सर्विसेज की डेफिनेशन क्या है? गुड्स सेक्शन 252 में डिफाइंड है, any kind of movable property other than money और सिक्योरिटीज। मनी और सिक्योरिटीज गुड्स के डेफिनेशन में नहीं आएंगे, लेकिन एक्शनेबल क्लेम गुड्स के डेफिनेशन में आएगा। और ग्रोइंग क्रॉप का ग्रास और थिंग्स अटैच टू द लैंड और एक्सेट्रा, वो भी गुड्स के डेफिनेशन में आएगा। ध्यान से सुनिए, एक्शनेबल क्लेम गुड्स के डेफिनेशन में आए, आएगा, इसलिए लॉटरी वेटिंग गैम्बलिंग पे जीएसटी लगाया जाता है, लेकिन लॉटरी वेटिंग गैम्बलिंग छोड़ के बाकी कोई भी एक्शनेबल क्लेम पे शेड्यूल 3 के हिसाब से जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। ठीक है, सर्विस यानी क्या? सर्विस की डेफिनेशन बहुत ओपन है और सर्विस की डेफिनेशन कहती है यहाँ पे एनीथिंग अदर देन गुड्स, कुछ भी हो अदर देन कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें आप पैसा कमा रहे हो, ओके, वो एक्टिव हो या पैसिव हो, कुछ ना करना भी सर्विस है सेकंड शेड्यूल के हिसाब से। So anything other than goods, okay, other than money and securities, वो सर्विस कही जाएगी। इंक्लूड्स, इंक्लूड्स में थोड़ा दो पॉइंट याद रखिएगा। ओके, सेपरेट कंसिडरेशन, ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। Okay, separate consideration is charge for use of money और कन्वर्जन ऑफ मनी। किसी को आप लोन देते हो, लेते हो, कहीं डिपॉजिट रखते हो बैंक में या अपने पास रखते हो जिसका सेपरेट कंसिडरेशन इंटरेस्ट लगाते हो, तो interest on use of money ये सर्विस है। लेकिन फिलहाल इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और deposit other than credit card ये एग्जम्प्ट है, लेकिन हाँ उसको सर्विस का स्टेटस है, टेम्पररी वो क्रेडिट कार्ड छोड़ के एग्जम्प्ट है। उसके बाद में conversion of money, okay, rupees to rupees, dollar to rupees, इसके लिए कोई अगर कमीशन चार्ज करता है तो उसके ऊपर जीएसटी, वो सर्विस भी है और उसके ऊपर जीएसटी आता है, उसको कोई एग्जम्पशन नहीं है। उसके बाद में एक्सप्लेनेशन कहता है कि सर्विस इंक्लूड्स फैसिलिटेटिंग और arranging the transaction in securities. Securities के जो ब्रोकर है, जो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन फैसिलिटेट या अरेंज कर रहे हैं, वो भी यहां पे सर्विस माना जाएगा, ब्रोकरेज चार्ज भी जीएसटी आएगा। या मनी लेंडिंग स्कीम, जो चार्ज में मनी लेंडिंग स्कीम है, तो money lending, sorry money lending नहीं, securities lending scheme, securities lending scheme के तहत कोई सिक्योरिटीज लेंड कर रहा है तो उसका जो उसको प्रीमियम मिल रहा है या कंसिडरेशन मिल रहा है वो भी सर्विस माना जाएगा। चलिए ये हमने देख लिया यहाँ पे गुड्स और सर्विस की डेफिनेशन। और supply बोथ का कभी-कभी कंबाइंड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, like works contract, restaurant catering contract, composite supply होता है, वो भी supply के स्कोप में आता है। अब हम दो पार्ट देखेंगे, supply इंक्लूड्स ओके और दूसरा supply एक्सक्लूड्स। ठीक है, यहाँ पे supply includes okay, supply includes में दो अगेन दो क-, यहाँ पे सिचुएशन आती है, विथ कंसिडरेशन, ध्यान से सुनिएगा, with consideration and without consideration. Okay, मतलब क्या, जीएसटी तभी आएगा अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडरेशन होगा, तो प्राइमरीली आप कंसिडरेशन होना जरूरी है। अब आपको कह दूं कि ज-, supply में मेन क्लॉज सेवन वन है, मतलब यहाँ पे ये जो है ये वड़ा पाव है, मेन क्लॉज है, फिर सेवन वन बी, सेवन वन सी जो supply के लिए डिफाइन किया गया, ओके, वो तो ओके चटनी है, मिर्ची है, साथ के एंसिलरी चीजें जिसे वड़ा पाव के साथ supply बोला गया है। वड़ा पाव मतलब मेन क्लॉज तो यही है supply कहने का। फिर without consideration import of service वो हम देखेंगे। तो सेवन वन ए क्या कहता है? सेवन वन ए कहता है ऑल फॉर्म ऑफ supply, किसी भी फॉर्म में अगर supply हो गुड्स और सर्विसेज और बोथ का, ओके, तो वो यहाँ पे जीएसटी के स्कोप में आएगा, कोई भी फॉर्म में हो। ओके, सच एज, सच एज मतलब कुछ एग्जाम्पल दिए हैं और वो example sale, transfer, barter, exchange, disposal, licence, rental, lease, okay, इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट या इसके अलावा किसी भी फॉर्म के कॉन्ट्रैक्ट हो गए तो supply माना जाएगा। ओके, ये चारों कंडीशन प्राइमरी कंडीशन है to call anything as a supply और क्यूमुलेटिवली फुलफिल होनी चाहिए। मेड और agreed to be made for consideration, okay, for consideration in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। ओके, मेड और अग्रीड टू बी मेड मतलब क्या? मतलब अगर <coughs> आपका supply हो जाता है, बाद में पैसा मिलता है तो supply मेड, कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हुआ, पैसा बाद में मिला। या अग्रीड टू बी मेड मतलब आपको एडवांस मिला, आई रिपीट, आपको एडवांस मिला या आपका एग्रीमेंट हुआ तो वो भी supply माना जाएगा एडवांस पर भी। लेकिन फिलहाल टाइम ऑफ supply की प्रोविजन अगर हम देखते हैं तो सिर्फ सर्विस के एडवांस पे ही जीएसटी है। अगर गुड्स का एडवांस मिलता है तो नोटिफिकेशन 67 बाय 2017, ओके, तो सॉरी 66 बाय 2017 जो है उसके हिसाब से गुड्स के केस में एडवांस मिलता है तो अभी फिलहाल जीएसटी नहीं है। उसके बाद में नेक्स्ट फॉर कंसिडरेशन होना जरूरी है। कम ऑन, मेरे साथ जुड़ जाओ। फॉर कंसिडरेशन आना जरूरी है। अब कंसिडरेशन क्या है तो मेन मेन पॉइंट आपको क्या याद रखना है कंसिडरेशन में, ओके, पेमेंट जो है मनी और अदरवाइज, एक्ट या फॉरबिरेंस, ये चार फॉर्म में आना चाहिए। मतलब आपने जो गुड्स लिया या आपने जो सर्विस ली उसके अगेंस्ट में मनी दिया, उसके अगेंस्ट में काइंड दिया, तो मनी और अदरवाइज, ओके, या फिर एक्ट या फॉरबिरेंस, आपने जो supply लिया गुड्स और सर्विस का उसके अगेंस्ट में कुछ एक्ट करके दिया, ओके, या फिर ओके फॉरबिरेंस कुछ ना किया, वो भी supply माना जाएगा। तो in respect of, in response to और for inducement of supply of goods और service, money otherwise act या फॉरबिरेंस मिलता है तो वो कंसिडरेशन माना जाएगा। <coughs> इसलिए आपको फटाक से बता दूं, फ्री कॉन्ट्रैक्ट, जस्ट आपने फ्री कह दिया इसका मतलब ये नहीं कि वो supply नहीं है। फ्री मतलब अगर ये चार बातें नहीं है, मनी अदरवाइज एक्ट और फॉरबिरेंस, तो ही माना जाएगा। इसमें आपको क्या याद रखना है, सब्सिडी और डिपॉजिट, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी इंक्लूडिंग यूनियन टेरिटरी, इनकी सब्सिडी कंसिडरेशन का पार्ट नहीं मानी जाती है और जब भी आप वैल्यू निकालते हो तो ये एक्सक्लूड किया जाता है। पर ख्याल क्या है, सिर्फ सेंट्रल और स्टेट की, अगर लोकल अथॉरिटी की सब्सिडी है तो वो कंसिडरेशन है, अगर प्राइवेट बॉडी की सब्सिडी है तो वो कंसिडरेशन है। और डिपॉजिट मतलब आपने पैसा लिया सामने वाले से पर अगेंस्ट डिपॉजिट लिया, अगेंस्ट supply नहीं है, तो वो डिपॉजिट सब कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा जब तक वो डिपॉजिट आपके supply के चार्जेस में एडजस्ट नहीं होता है। ठीक है, ठीक है, चलिए उसके बाद में नेक्स्ट बेटा, okay, in the course और furtherance of business. I repeat, in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। तो भाई बिजनेस की क्या डेफिनेशन है, हम ऑलरेडी लास्ट सेशन में देख चुके हैं, what do you mean by business. अब in the course of furtherance of business के कुछ एग्जांपल्स मैं यहां लेना चाहूंगा। सॉरी बेटा, <clears throat> in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस के कुछ एग्जाम्पल समझ लो। ये बंदा अप, ये बंदा अपनी old car second hand dealer को दे रहा है जो पर्सनल कार है। ओके, तो अगर आपका पर्सनल कार है, पर्सनल यूज के गुड्स है, पर्सनल मोबाइल है, ओके, तो अब आप जब दे रहे हैं तो ये in the course of business हमें सप्लायर के एंगल से देखना है। मतलब जो गुड्स दे रहा है, सप्लाई कर रहा है, क्या वो बिजनेस कर रहा है? बिजनेस मतलब 9 activity, trade, commerce, manufacture, incidental, ancillary and etcetera. क्या तो वो यहाँ पे बिजनेस कर रहा है? तो क्लैरिफिकेशन है कि नहीं। अगर आप अपना personal goods, personal, uh, car, personal mobile देते हो तो in the course of business नहीं कहा जाएगा, इसलिए आपने जो गुड्स बेचा वो supply नहीं माना जाएगा। Same clarification second hand jewellery, ये जो लेडी है अपनी सेकेंड हैंड ज्वेलरी बेच रही है, ओके, ये डीलर को, तो ये supply नहीं माना जाएगा, इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा क्योंकि ये in the course of business नहीं है। हाँ, आगे जब वो डीलर बेचेगा तो वो in the course of business माना जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा यहाँ पे, अ, प्रसादम है जो रिलीजियस प्लेस में मिलता है, ओके, या गुरुद्वारा में यहाँ आप जो है प्रसाद मिलता है, तो वो सिचुएशन में ओके यहाँ पे वो भी जो है not in the course of business बोला जाएगा और उस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट ओके प्रेस रिलीज और क्लैरिफिकेशन हमने देखे हैं। चलो, ये हमने देखा सेवन वन ए। उसके बाद में हम देखते हैं सेवन वन बी। सेवन वन बी अगर आप देखोगे तो import of service specially covered किया गया है। अगर इंडिया में कोई भी सर्विस इंपोर्ट करता है for consideration, come on, for consideration whether और not in the course of business, तो जीएसटी आएगा। ओके, तो कंसिडरेशन होना जरूरी है। आप बिजनेस के लिए लो या ना लो वो supply माना जाएगा और उसके ऊपर आईजीएसटी आएगा क्योंकि इंपोर्ट ऑफ सर्विस आईजीएसटी में आता है। सर अगर गुड्स इंपोर्ट किया तो गुड्स ये गवर्न बाय कस्टम्स एक्ट है जिसके ऊपर एडिशनल कस्टम ड्यूटी 3739 में कस्टम एक्ट के थ्रू लगती है, इसलिए उसके ऊपर तो आईजीएसटी लगता ही है पर थ्रू कस्टम एक्ट लगता है। लेकिन अगर आप सर्विस इंपोर्ट करते हैं तो वो स्पेशली supply माना गया है और उसके ऊपर यहाँ पे आईजीएसटी लगाया जाएगा। नाउ एक एग्जम्पशन जो यहाँ पे फाइनल लेवल पे है, ध्यान सुनिएगा, ये एग्जम्पशन फाइनल लेवल पे है कि अगर किसी ने सर्विस इंपोर्ट की, ओके, और ये सर्विस इंपोर्ट किया इंडिविजुअल ने, चैरिटेबल ट्रस्ट ने, और other than other than for business import किया, ओके, जो बिजनेस के लिए यूज नहीं किया, तो उसके लिए एग्जम्पशन दिया जाएगा, जो हम एग्जम्पशन चैप्टर में पढ़ेंगे। इंटर को एप्लीकेबल नहीं, फॉर फाइनल को एप्लीकेबल है। उसके बाद में ये नीचे वाला चार्ट हम थोड़ा बाद में देखेंगे। चलो अब आ जाते हैं कि ये विथ कंसिडरेशन के दो पैरामीटर देखे हमने, और नेक्स्ट विदाउट कंसिडरेशन।
मतलब कुछ ऐसी एक्टिविटीज है जहां टोटली फ्री होगा, कोई कंसिडरेशन नहीं, मतलब मनी अदरवाइज एक्ट फॉरबिरेंस, ऐसे कोई भी कंसिडरेशन नहीं है तो भी supply माना जाएगा। इसमें फोर ऐसी एक्टिविटीज है, one two three and four. Okay, four ऐसी एक्टिविटीज है। बस ये चार केसेस में ही फ्री supply पे जीएसटी लगाना, इसके अलावा ओके फ्री supply पे जीएसटी नहीं आता है। पहले ही कह दूं, जब भी supply का इश्यू हो प्राइमरीली ये क्लॉज होना चाहिए, ये आपका वड़ा पाव है, उसके साथ साथ मिर्ची है, उसके साथ साथ चटनी है। ओके, तो ये मिर्ची और चटनी बाद में, मेन तो ये वड़ा पाव है। ओके, उसके बाद में देखिए बेटा <clears throat> यहाँ पे ओके परमानेंट ट्रांसफर, कौन सा, तो परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset on which ITC has been taken, यानी आपकी कोई भी बिजनेस असेट हो, ओके, फिर वो यहाँ पे फर्नीचर हो, फिक्सर हो, कंप्यूटर हो, जो मूवेबल है, ओके, बिजनेस असेट है, या फिर आपका स्टॉक हो, फिनिश गुड्स का स्टॉक हो, रॉ मटेरियल का स्टॉक हो, ओके, और जिसका आईटीसी आपने लिया हो और आपने फ्री बांटा हो, किसी को डोनेशन दिया हो, किसी को फ्री दे दिया हो, ओके, आपने घर पे लेके गए हो, तो वो सिचुएशन में उसे supply बोला जाएगा और आईटीसी लिया इसलिए जीएसटी लगेगा। अगर आपने आईटीसी नहीं लिया और फ्री बांटा, कम ऑन, आईटीसी नहीं लिया और फ्री बांट दिया, तो वो सिचुएशन में यहां पे जीएसटी नहीं आएगा। ओके, तो ख्याल रहे ये पार्ट में दोनों में कंफ्यूज मत होना, एक लाइन में बता दूं, विथ कंसिडरेशन है, अगर कंसिडरेशन है तो वो supply है, फिर तुमने आईटीसी लिया हो या ना लिया हो वो तो supply है। लेकिन विदाउट कंसिडरेशन में अगर आपने किसी को फ्री दिया है तो आईटीसी का क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जहां परमानेंट आपने बिजनेस असेट दी हो। उसके बाद में second, second supply between deemed distinct person. Deemed distinct person section 25 में आपने देखा, दो रजिस्टर्ड पर्सन के बीच में या फिर एक रजिस्टर और दूसरी ऐसी एस्टेब्लिशमेंट जो रजिस्टर्ड नहीं है इन और वो अदर स्टेट में है, तो supply ऑफ गुड्स, यानी आप गुड्स देते हो या सर्विसेज देते हो, दोनों भी, और बोथ बिटवीन रिलेटेड पर्सन और डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन, तो फ्री दिया अपने ही ब्रांच को जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है या अदर स्टेट में है या रिलेटेड पर्सन को फ्री दिया, गुड्स दिया या सर्विस दिया, तो उस पर जीएसटी आएगा। ओके, अब यहां पे एक बेसिक क्वेश्चन आता है कि सर रिलेटेड पर्सन और डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन में फर्क क्या है। रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन नीचे दी है। रिलेटेड पर्सन मतलब एक सेपरेट एंटिटी जिसका अलग पैन है, ध्यान सुनिएगा, जिसका अलग पैन है, सेपरेटली रजिस्टर्ड है, वो रिलेटेड पर्सन माना जाएगा, पर इन क्लॉजेस में रिलेटेड है। और डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन मतलब आपकी ही branch, warehouse, depot, place of business जो सेम पैन के अंडर में है, सेम पैन के अंडर में है और वो कनेक्टेड है। अब नीचे एक गिफ्ट का क्लॉज दिया है, ये थोड़ा मैं बाद में लेता हूं। What do you mean by related person, तो सेक्शन 15 में एक्सप्लेनेशन में डिफाइन किया है।
Okay, such person are officers और directors of one another's business. मतलब क्या, दो कंपनी है और या एक कंपनी पार्टनरशिप फर्म है जिसमें कॉमन डायरेक्टर्स और ऑफिसर्स है, तो वो दो कंपनी रिलेटेड मानी जाएगी, या डायरेक्टर और कंपनी रिलेटेड मानी जाएगी, या ऑफिसर्स और कंपनी रिलेटेड मानी जाएगी। उसके बाद में such persons are legally recognise as a partner in the business, यानी दो एंटिटी मिलकर पार्टनरशिप फर्म चला रहे हैं तो ये दो एंटिटी रिलेटेड मानी जाएगी। थर्ड वाला बड़ा इंपॉर्टेंट है, ओके, अगर आप एम्प्लॉयर एम्प्लॉय है तो वो रिलेटेड माना जाएगा। और इसी थर्ड क्लॉज पे ये जो प्रोविजो है, और ये प्रोविजो क्या है, provided that gift up to 50,000 in value in a financial year by employer to employee shall be not be treated as supply. मतलब क्या, अगर आपने पर एम्प्लॉय पूरे साल में, पूरे फाइनेंशियल ईयर में, यानी फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक अप टू 50,000 तक का गिफ्ट दिया हो, तो इवन दो वो रिलेटेड को दिया हो, इवन दो वो फ्री को दिया, फ्री में दिया हो, पर अप टू 50,000 तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, वो supply नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर आपने 50,000 के ऊपर दे दिया, मतलब 70,000 का दे दिया, तो टोटल 70,000 पे जीएसटी आ जाएगा पर ईयर पर एम्प्लॉय। ओके, मतलब 70 माइनस 50 नहीं होगा, टोटल 70,000 पे जीएसटी आ जाएगा। उसके बाद में person directly indirectly own control 25% stake in both of them, मतलब किसी तीसरे ने, ओके, सप्लायर और रिसिपिएंट जो एक में एक में फ्री दे रहे हैं, ओके, इन दोनों में किसी तीसरे ने 25% से ज्यादा स्टेक रखा हुआ है तो रिलेटेड माना जाएगा। One of them directly और indirectly controls the other, मतलब होल्डिंग सब्सिडरी वगैरह तो रिलेटेड माना जाएगा। Both of them directly और indirectly control by third person, okay, समझ लो बैंक है या कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, या अभी आपके दो स्टार्टअप है और इनको कोई थर्ड पर्सन दोनों स्टार्टअप को फाइनेंस कर रहा है, तो तीसरे से अगर दोनों पर्सन कंट्रोल हो रहे हैं तो ये दोनों पर्सन रिलेटेड माने जाएंगे। ओके, उसके बाद में टुगेदर दे डायरेक्टली और indirectly control the third person, मतलब दोनों मिलकर थर्ड पर्सन को यहाँ कंट्रोल करें तो रिलेटेड माने जाएंगे। इंपॉर्टेंट एग्जाम के हिसाब से ये क्लॉज पढ़ के जाना। Member of same family, family यानी क्या, इसके ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। फैमिली की डेफिनेशन है, फैमिली मीन स्पाउस और चिल्ड्रन ऑफ अ पर्सन, यानी स्पाउस को ऑलवेज रिलेटेड माना जाएगा या चिल्ड्रन को ऑलवेज रिलेटेड माना जाएगा। ओके, रिलेटेड माना जाएगा। दूसरा यहाँ पे अब सेकंड वाला क्लॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो क्या, वो ये है कि parents, grand parents, brother, sister, एक बार फिर से पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट, ब्रदर और sister, okay, of a person if they are mainly dependent on the said person, यानी पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट, ब्रदर और सिस्टर को रिलेटेड तभी माना जाएगा जब वो डिपेंडेंट है। स्पाउस, चिल्ड्रन डिपेंडेंट हो या ना हो, ऑलवेज रिलेटेड, पर बाकी डिपेंडेंट हो गए तो रिलेटेड माना जाएगा। ये केस स्टडी के लिए याद रखना, Questionnaire में इसके ऊपर केस स्टडी है। चलिए, तो ये हमने देख लिया इंपॉर्टेंट क्लॉज। उसके बाद में supply ऑफ गुड्स, प्रिंसिपल और एजेंट।
तो मैं आपको याद दिला दूं, ओके, अगर यहां पे प्रिंसिपल एजेंट को दे रहा है, supply कर रहा है stock transfer, stock transfer by principal agent और एजेंट आगे बेच रहा है, तो यहां एक सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन है, आगे एजेंट क्या कर रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आगे एजेंट अपने ओन इनवॉइस में फर्दर supply कर रहा है, सुनिए, अगर वो ओन इनवॉइस में, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, एजेंट इशूइंग ओन इनवॉइस, अपने ओन इनवॉइस में दे रहा है, तो जो स्टॉक ट्रांसफर किया प्रिंसिपल ने एजेंट को, पहला वाला ट्रांजेक्शन, पहला ट्रांजैक्शन प्रिंसिपल टू एजेंट हुआ और एजेंट आगे ओन इनवॉइस दे रहा है, तो जो पहला वाला ट्रांजैक्शन है प्रिंसिपल टू एजेंट, ओके, वो स्टॉक ट्रांसफर supply माना जाएगा, इवन दो फ्री दिया हो, और उस पर भी जीएसटी आएगा। और ऐसे एजेंट जो खुद के इनवॉइस है, वो खुद के इनवॉइस दे रहे हैं, वो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन में आएंगे। इन शॉर्ट ये पैरा थ्री वही एजेंट को अप्लीकेबल है जो खुद के इनवॉइस दे रहा है। अगर ट्रांजैक्शन सेल, सेलिंग एजेंट का होगा, अगर ट्रांजैक्शन बाइंग एजेंट का होगा, यानी एजेंट बाय कर रहा है on the behalf of principal, तो वो खुद के इनवॉइस दे रहा होगा, तो ही यहां वो जो एजेंट प्रिंसिपल को supply कर रहा है वो यहां पे स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी आएगा। लेकिन अगर एजेंट खुद के इनवॉइसेस नहीं दे रहा है, आई रिपीट, एजेंट अगर खुद के इनवॉइसेस नहीं दे रहा है तो वो सिचुएशन में यहां पे पैरा थ्री अप्लाई नहीं होगा और stock transfer between principal to agent या एजेंट टू प्रिंसिपल supply नहीं बोला जाएगा। ओके, फिर भी supply नहीं बोला जाएगा। I hope you understood. Okay, तो इनवॉइस एजेंट बना रहा है नहीं बना रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद में यहां पे नेक्स्ट बेटा पैरा फोर, पैरा फोर है import of service without consideration, import of service without consideration. यहां पे तो ये सर्विस अगर फ्री सर्विस इंपोर्ट किया आपने, देखो फॉर कंसिडरेशन होगा तो यहां तो supply बोला ही जाएगा, फिर वो बिजनेस के लिए हो या ना हो। लेकिन आपने सर्विस फ्री इंपोर्ट किया, ओके, तो फ्री इंपोर्ट सर्विस supply कब बोला जाएगा? जब वो रिलेटेड पर्सन से किया हो या अदर एस्टेब्लिशमेंट से अपनी ही ब्रांच से किया हो और in the course of business किया हो। तीन बातें, फ्री इंपोर्ट सर्विस पे जीएसटी तभी आएगा जब आपके रिलेटेड पर्सन से है या, या अपने ओन ब्रांच से है और in the course of business है, तो ही supply बोला जाएगा। ओके, अगर आपने देखो पहला थॉट, पहला थॉट फ्री इंपोर्ट सर्विस पे कभी जीएसटी नहीं आएगा, कंसिडरेशन होगा तो सेवन वन बी में आएगा, विदाउट कंसिडरेशन होगा तो फ्री इंपोर्ट सर्विस पे तभी जीएसटी आएगा जब रिलेटेड हो, अदर एस्टेब्लिशमेंट्स हो, ओके, और आपने बिजनेस के लिए लिया हो तो यहां पे वो supply माना जाएगा। ओके, यहां पे पहले कह दूं ये सुपर फास्ट रिवीजन है, ओके, यहां रिपीट कुछ भी नहीं होगा, मैंने पढ़ा दिया, बोल दिया सो बोल दिया। ओके भाई, आपको कंसेप्ट और डिटेल में पढ़ना है तो वो सिचुएशन में आपको जो है आ, मेरे अदर जो कोर्सेस है वो बाय करने पड़ेंगे, फास्ट ट्रैक या बूस्टर वगैरह। दूसरी बात, अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक आरसीएम होगा, तो आप पढ़ के आओगे तो आपको और बहुत अच्छे समझेगा, बैठे बैठे नहीं, आप थोड़ा सा ओके, थोड़ा सा आधी घंटा आपने अगर फ्लो ले लिया तो आपको बिल्कुल समझेगा, ठीक है। उसके बाद में okay, import of service, import of service का एक चार्ट बनाया, विथ कंसिडरेशन होगा तो ऑलवेज supply माना जाएगा, ओके, वो बिजनेस के लिए हो या ना हो। विदाउट कंसिडरेशन होगा तो वो रिलेटेड पर्सन से होगा और बिजनेस के लिए होगा तो ही supply माना जाएगा, अदर केस में जीएसटी नहीं आएगा। ओके, सो दोस्तों ये हमने देख लिया शेड्यूल 1। चलिए ओके, स्पीड ओके, आपको अच्छे समझ में आ रहा है, आपका फीडबैक जल्दी जल्दी दीजिए। ओके, मजा आ रहा है, ये सुपर फास्ट रिवीजन है, बोलो मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, रिकलेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? चलिए उसके बाद में आते हैं सेवन टू ए पे, सेवन टू ए शेड्यूल 3। तो अब सेवन टू में कौन सी चीजें supply नहीं बोली जाएगी? <clears throat> देखो शेड्यूल 3 में कौन सी चीजें supply नहीं बोली जाएगी? Service by employ to employer, ख्याल रहे, service by employ to employer in relation to employment और in the course of employment. मतलब एम्प्लॉय ने सर्विस एम्प्लॉयर को दी in the course of employment, मतलब उसको सैलरी मिल रही है तो सैलरी पे कभी जीएसटी नहीं आएगा, इवन दो यहाँ सर्विस एम्प्लॉय दे रहा है एम्प्लॉयर को। ओके, तो यहाँ पे उस पे जीएसटी नहीं आएगा। ये इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट, मतलब आपके एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड कुछ पैसा मिला तो वो supply नहीं बोला जाएगा। इसमें चार एग्जाम्पल मैंने दिया है। पहला, compensation for premature termination. Okay, कभी अभी क्या हो जाता है, एम्प्लॉय 2 साल के लिए 3 साल के लिए यहाँ पे ज्वाइन होता है, पर उनके एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट में एक क्लॉज होता है कि अगर 3 साल का बॉन्ड है और उसके पहले एम्प्लॉय को निकाला गया तो एम्प्लॉय को कंपेंसेशन देना पड़ता है, तो वो कंपेंसेशन पे जीएसटी आएगा क्या? सर्विस मतलब एनीथिंग अदर देन गुड्स, किसी का भी पैसा मिला गुड्स छोड़ के, सिक्योरिटीज और मनी छोड़ के, तो वो सर्विस मानी जाएगी। तो अब वो सर्विस तो है, लेकिन शेड्यूल 3 में अगर वो नोटिफाई होगा तो वो supply के स्कोप में नहीं आएगा। तो प्रीमैच्योर टर्मिनेशन ये इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट मिला, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट पहले ही कैंसिल कर दिया, इसलिए एम्प्लॉय को जो पैसा मिलेगा उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। नॉन कॉम्पिट फीस, बहुत सी बार एम्प्लॉयर एम्प्लॉय में नॉन कॉम्पिट फीस एग्रीमेंट होते हैं। कोई एम्प्लॉय छोड़ के जा रहा है और छोड़ के जा रहा है तो एम्प्लॉयर कह रहा है देख भाई तू ऐसा ही ओके, तू यहाँ पे सेम बिजनेस स्टार्ट नहीं करेगा या मेरे कॉम्पिटिटर को ज्वाइन नहीं करेगा, उसका मैं तुझे 50 लाख देता हूं। तो ऐसे सिचुएशन में एम्प्लॉय को जो कुछ न करने का पैसा मिला, क्या वो इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट है? आंसर इज नो। ओके, क्यों? क्योंकि वो एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट है, उसका एम्प्लॉयमेंट से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए वो, वो ओके कुछ ना करना भी सर्विस है, उसके ऊपर जीएसटी आएगा। कैजुअल लेबर को वेजेस दिए जा रहे हैं, ये in the course of employment है। डायरेक्टर रेम्यूनरेशन, जिसके ऊपर इस बार लास्ट टाइम एक क्लैरिफिकेशन भी आया था, डायरेक्टर्स रेम्यूनरेशन, तो यहां उस पे ऊपर जीएसटी कब आएगा? अगर डायरेक्टर कंपनी के, क्योंकि यहां रिवर्स चार्ज भी लगता है, तो कंपनी के जो डायरेक्टर है वो डायरेक्टर का टीडीएस इनकम टैक्स एक्ट में सेक्शन 192 में डिडक्ट हो रहा है एज अ सैलरी, तो फिर वो शेड्यूल, अ, 3 पैरा 1 के हिसाब से in the course of employment माना जाएगा और जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर उसका टीडीएस यहाँ पे 192 में डिडक्ट नहीं हो रहा है, अदर सेक्शन में डिडक्ट हो रहा है, मे बी प्रोफेशनल फीस होगी, सिटिंग फीस होगी, व्हाट एवर इट मे बी, तो वो डायरेक्टर ने जो कंपनी को सर्विस दी वो supply माना जाएगा, उसके ऊपर जीएसटी आएगा और वहां रिवर्स चार्ज भी अप्लाई होगा। उसके बाद में service by any court और tribunal establish under any law for timing in force, okay, court fees या ट्रिब्यूनल फीस पे जीएसटी नहीं आएगा। ओके, लेकिन मैं आपको ये बता दूं, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल ये कोर्ट नहीं है, और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल अगर बिजनेस एंटिटी को सर्विस देता है तो रिवर्स चार्ज में जीएसटी आता है। उसके बाद में functions by MP, MLA, okay, panchayat member of, इनके फंक्शंस गवर्नमेंट से जो पैसा मिलता है उस पर जीएसटी नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे अगर कोई है और उसको ऑनररी अमाउंट मिलता है तो जीएसटी नहीं है। गवर्नमेंट बॉडी पे एज अ चेयरपर्सन मेंबर अगर कोई होगा तो उस पर भी जीएसटी नहीं है। उसके बाद में नेक्स्ट बेटा यहां पे अगर मैं लूं तो service of funeral, burial, crematorium, mortuary including transportation, यानी जब आप जा रहे हो तो जाते जाते जो फ्यूनरल, ब्यूरल, क्रिमेटोरियम सर्विसेज होगी इंक्लूडिंग ट्रांसपोर्टेशन, उसके ऊपर भी जीएसटी नहीं है। उसके बाद में very important sale of land, okay, अगर आप मियरली लैंड सेल करते हो और subject to clause B of para 5 sale of building, यानी रेडी बिल्डिंग सेल करते हो या लैंड सेल करते हो तो वो supply नहीं माना जाएगा। ओके, तो यहां जो एक्सेप्शन है only sale of land and building का है। लेकिन अगर, अ, आपका इंटेंडेड फॉर कंस्ट्रक्शन होगा, यानी हम देखेंगे शेड्यूल 2 पैरा 5 क्लॉज बी में कि अगर ये जो है प्रपोज प्रोजेक्ट होगा जिसमें बिल्डर आपको सर्विस दे रहा है कंस्ट्रक्ट करने की, तो वो supply माना जाएगा और उसे supply ऑफ सर्विस माना जाता है। इसलिए एडवांस बुकिंग में जो आप फ्लैट बुक करते हो उसके ऊपर जीएसटी आया, तो only sale of land and building, not a supply. हाँ, पर ख्याल रहे यहाँ एक्सक्लूजन सिर्फ sale of land and building पे है। ओके, अगर लैंड एंड बिल्डिंग रेंट पे दी गई, लीज पे दी गई, लाइसेंस पे दी गई तो वो supply माना जाता है शेड्यूल 2 के हिसाब से as a supply of service. Okay, और अगर आपका कंप्लीशन सर्टिफिकेट के पहले अगर सेल होता है तो वो भी supply माना जाएगा। ओके, supply माना जाएगा। और उसके बाद में 6 जो है यहाँ पे उसके बाद में सिक्स है एक्शनेबल क्लेम, ये supply नहीं माना जाएगा, लेकिन lottery betting gambling, come on क्या कह रहा हूं मैं, लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग, ओके, अ, ये supply एक्सेप्शन है, ये supply माना जाएगा और जीएसटी आएगा, अदर एक्शनेबल क्लेम एक्सक्लूड हो जाएंगे। इसकी मेमोरी टेक्निक थी बेटा, ये जो छह एंट्रीज है इसकी मेमोरी टेक्निक क्या थी? इसकी मेमोरी टेक्निक थी कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का झगड़ा हुआ, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का झगड़ा हुआ, दोनों कोर्ट में गए, एमपी एमएलए की सिफारिश ली, कहा गया कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, हम कुछ नहीं कर सकते। कोर्ट का रिजल्ट आने के पहले चल बसे, फ्यूनरल ब्यूरल क्रीमेटोरियम, पता चला झगड़ा लैंड एंड बिल्डिंग का था जो लॉटरी बेटिंग गैम्बलिंग में जीती गई थी। ओके, तो ये जो सिक्स एंट्रीज है हमने यहां पे देखा, ठीक है। तो यहां पे बता दूं ये सिक्स एंट्रीज इंटर लेवल पे है। उसके बाद में आगे की जो एंट्रीज मैं बताऊंगा वो एंट्रीज ओनली फाइनल लेवल को अप्लीकेबल है। अब कौन सी एंट्रीज फाइनल लेवल को अप्लीकेबल है, तो ये बेटा इंटर लेवल के चार्ट में आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। अरे sorry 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 sorry, दो मिनट बेटा। हम्म, अब इंटर लेवल के स्टूडेंट पांच मिनट ध्यान नहीं देंगे, वो कौन सी दो एंट्रीज है, सेवन। अगर supply non taxable territory to non taxable territory होता है, मतलब क्या, इंडिया का बंदा है लेकिन वो यूएस से जापान में गुड्स बेचता है या सर्विस बेचता है, इवन दो ट्रांजैक्शन इंडिया में हुआ हो, लेकिन अगर आपका supply non taxable territory to non taxable territory हुआ और गुड्स का होगा तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, ठीक है। बाहर के बाहर गुड्स का supply हुआ इवन दो इंडिया से हुआ। उसके बाद में अगर कस्टम वेयरहाउस से क्लियर होने के पहले, कस्टम वेयरहाउस से क्लियर होने के पहले अगर आपने वेयरहाउस सेल कर दिया तो supply नहीं माना जाएगा, वो supply नहीं माना जाएगा। या फिर ओके पोर्ट से रिमूव होने के पहले, यानी हाई सी सेल हो गया, हाई सी सेल हो गया, यानी इंडिया में क्लियर होने के पहले इंडिया में सेल हुआ तो वो supply नहीं माना जाएगा। यानी बाहर के बाहर supply हुआ गुड्स का तो supply नहीं, वेयरहाउस से, कस्टम वेयरहाउस से क्लियर होने के पहले अगर supply होता है तो वो supply नहीं माना जा-, सेल होता है supply नहीं माना जाएगा, या हाई सी सेल होता है ओके तो वो यहाँ पे supply नहीं माना जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे नीचे देखेंगे हम सेवन टू बी, कुछ ऐसी एक्टिविटी जो supply के स्कोप में नहीं आएगी। एक तो आर्टिकल 243 जी और 243 डब्ल्यू, ये नोटिफाइड एक्टिविटी है। अगर इसके फंक्शंस कैरी आउट होते हैं ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, और अगर इंडिया का कोई भी बंदा ये सर्विस दे रहा है तो वो supply नहीं माना जाएगा। और उसके बाद में जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, अल्कोहलिक लीकर के लाइसेंस जो स्टेट गवर्नमेंट देता है और उसकी जो लाइसेंस फीस लगती है, आई रिपीट, अल्कोहलिक लीकर की जो लाइसेंस फीस लगती है, ओके, वो लाइसेंस फीस सर्विस नहीं मानी जाएगी, supply नहीं मानी जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। पर ख्याल रहे, अल्कोहलिक लीकर की ही लाइसेंस फीस छोड़ी गई है। अगर बाकी की लाइसेंस फीस जो स्टेट गवर्नमेंट की होगी, जैसे माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट होगा या अदर नेचुरल रिसोर्सेज के कॉन्ट्रैक्ट हो गए, तो उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। ओके, तो ये हमने यहाँ पे पहला टॉपिक खत्म किया, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता हूं शेड्यूल 2 पे। तो भाई लोगों देखो, यहाँ पे supply हो गया। ओके, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे supply हो गया, ठीक है। अब ये supply होने के बाद ये supply गुड्स का है या सर्विस का है, ये हम क्लासीफाई करेंगे और इसके लिए हेल्प करता है शेड्यूल 2। शेड्यूल 2 आपको ये बताता है कि अगर सेवन वन ए, बी और सी ये तीनों क्लॉजेस से supply होता है तो supply गुड्स का कहा जाएगा या सर्विस का कहा जाएगा। कुछ कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड ये बताता है। अब ये क्या कहता है देखो, यहाँ पे जब भी आप यहाँ पे गुड्स के, जब गुड्स दोगे किसी को और गुड्स देते वक्त टाइटल दे रहे हो, ध्यान सुनिएगा, गुड्स देते वक्त टाइटल दे रहे हो तो वो supply ऑफ गुड्स माना जाएगा, या फ्यूचर टाइटल दे रहे हो यानी हायर परचेस वगैरह तो वो supply ऑफ गुड्स माना जाएगा, हायर परचेस कॉन्ट्रैक्ट। उसके बाद में यहाँ पे जब आप किसी को गुड्स दे रहे हो पर गुड्स के राइट्स ही दे रहे हो, टाइटल नहीं दे रहे हो, ओनरशिप नहीं दे रहे हो, राइट्स दे रहे हो तो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। या अनडिवाइडेड शेयर इन गुड्स दे रहे हो, मतलब क्या, ओके, कोई ऐसा गुड्स है जिसमें आपका 20% 30% शेयर है, जिसने मेरा क्लास किया होगा, हॉस्टल वाला एग्जाम्पल, हॉस्टल में वो वाटर हीटर वाला एग्जाम्पल, तो उसके अनडिवाइडेड शेयर जो आप दे रहे हो तो वो जो शेयर आपने ट्रांसफर की वो supply ऑफ सर्विस कहे जाएँगे। चलो ये पैरा 1 था। लैंड एंड बिल्डिंग से रिलेटेड अब देखो, अगर लैंड एंड बिल्डिंग का lease, tenancy, easement, licence, occupancy agreement हो गए तो ये supply ऑफ सर्विस है, या फिर लेटिंग ऑफ बिल्डिंग वगैरह, ओके, ये भी supply ऑफ सर्विस है। पर ख्याल रहे, okay, sale of land and building already हम देख चुके हैं, sale of land and building ये जो है ये supply नहीं माना जाता है, पर बाकी सारे कॉन्ट्रैक्ट लैंड एंड बिल्डिंग से रिलेटेड ये supply ऑफ सर्विस माने जाएँगे। उसके बाद में पैरा 3, पैरा 3 कहता है किसी और के गुड्स पे आपने कोई ट्रीटमेंट प्रोसेस किया, मतलब मेन गुड्स आपका नहीं है, मेन गुड्स किसी और का है और उसके ऊपर आपने कोई ट्रीटमेंट या प्रोसेस किया तो ऑफ अनदर्स पर्सन गुड्स, ओके, कोई भी ट्रीटमेंट या प्रोसेस तो वो supply ऑफ सर्विस मानी जाएगी। जैसे ओके, इसका काम है पॉलिशिंग वाला जॉब वर्क, ये जॉब वर्क कर रहा है और पॉलिशिंग काम है, हमने उसको गुड्स दिया, उसने हमारे गुड्स पे कोई प्रोसेस करके दिया, इवन तो हमें वो गुड्स हैंड ओवर कर रहा है पर वो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा।
उसके बाद में para four, para four transfer of business asset. Okay, जब आपके बैलेंस शीट की असेट साइड की बिजनेस असेट है जो मूवेबल है, जब वो ट्रांसफर करते हो, अगर आपने बिजनेस असेट परमानेंट ट्रांसफर किया तो वो supply ऑफ गुड्स कहा जाएगा। और temporary transfer other than for business, आपने अगर टेम्पररी ट्रांसफर किया फॉर कंसिडरेशन तो वो supply ऑफ सर्विस कहा जाएगा। पर इसमें एक जो पैरा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ओके, और यहाँ आपका ध्यान चाहूँगा, और वो क्या है इसमें, ओके, यहाँ पे पैरा फोर क्लॉज सी ये कहता है, ये पैरा फोर क्लॉज सी है, ओके, ये कहता है कि any person ceases to be a taxable person. ध्यान सुनिएगा, ceases to be a taxable person मतलब जिसने, जिसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुका है, अब वो टैक्सेबल पर्सन नहीं रहा। जिस दिन आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा उस दिन जो भी आपकी बिजनेस असेट होगी ये डीम supply माना जाएगा। I repeat, ये डीम supply माना जाएगा। इसलिए रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना आसान नहीं है, क्योंकि आपने कैंसिल कर दिया कि जो भी आपकी असेट बची होगी, मूवेबल गुड्स बचा होगा बिजनेस में, स्टॉक में, असेट में, वो सारा जीएसटी आ जाएगा। ओके, लेकिन अगर ये आपने कैंसिल इसलिए किया क्योंकि कोई दूसरा पर्सन कंटिन्यू कर रहा है तो आपको आपके रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने पड़ते हैं, या आपका कोई पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव उसे कंटिन्यू कर रहा है और आप अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हो, you ceases to be taxable person, तो फिर यहाँ जीएसटी देने की जरूरत नहीं। मतलब आपका चलता फिरता बिजनेस कोई दूसरा कंटिन्यू करेगा तो वो जीएसटी देगा, इसलिए फिर आपको असेट पे जीएसटी देने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपने परमानेंटली कैंसिल कर दिया, बिजनेस क्लोज कर दिया, तो आपको कैंसिलेशन के दिन स्टॉक कैलकुलेट करना पड़ता है, उसके ऊपर जीएसटी देना पड़ता है। चलिए, ये पैरा फोर था। पैरा फाइव में बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट ऐसे दिए गए हैं जो supply ऑफ सर्विसेज माने जाएँगे। पहला, renting of immovable property. India में जहाँ पे भी इमूवेबल प्रॉपर्टी, फिर वो लैंड हो, बिल्डिंग हो, ब्रिज हो, टनल हो, ओके, वेयर हाउस हो, कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी रेंट पे दिया तो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। दूसरा, construction intended for sale to buyer, intended for sale to buyer, okay, यानी अगर कोई भी इंडिया का बिल्डर, ओके, कंस्ट्रक्शन करके दे रहा है रेसिडेंशियल, कमर्शियल, फ्यूचर में इंटेंडेड फॉर सेल, जो आगे जाके वो बेचेगा, अभी एडवांस बुकिंग का अमाउंट लेगा, तो वो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन दो केस में वो supply नहीं माना जाएगा। भाई कौन से दो केस में नहीं माना जाएगा? अगर कंसिडरेशन जो मिल रहा है वो आफ्टर कंप्लीशन सर्टिफिकेट और first occupation which is earlier, मतलब अगर बिल्डर को पैसा मिलता है बिल्डिंग कंप्लीट होने के बाद, कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलने के बाद या उस पे फर्स्ट ऑक्यूपेंसी होने के बाद, तो वो जो है वो supply नहीं माना जाएगा। और कंस्ट्रक्शन में यहाँ पे एडिशन, अल्ट्रेशन, रिप्लेसमेंट ये भी कवर होगा। एग्जाम्पल की तौर पे अगर मैं कोई फ्लैट बेच रहा हूं, कमर्शियल एरिया बेच रहा हूं, अगर कंप्लीशन के पहले मुझे कुछ पैसा मिल गया तो ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। कंप्लीशन के पहले एक रुपया भी मिल गया तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन अगर कंप्लीशन के बाद या first occupancy which is earlier, उसके बाद अगर पूरा पैसा मिलता है, एंटायर कंसिडरेशन आफ्टर कंप्लीशन मिलता है, तो completion certificate, I repeat completion certificate, तो वो supply नहीं बोला जाएगा। ठीक है।
उसके बाद में next, temporary transfer of intellectual property rights. जैसे यहाँ पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में कॉपीराइट्स, ट्रेडमार्क, पेटेंट, अगर आप टेम्पररी दे रहे हो रॉयल्टी पे तो जो आपको रॉयल्टी मिलेगी वो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। उसके बाद में development, designing, programming, customization of information technology software, यानी अगर आप कोई सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हो, डिजाइन कर रहे हो, प्रोग्राम कर रहे हो या एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर कस्टमाइजेशन सर्विस दे रहे हो, ओके, या और बहुत सारी सर्विसेज अगर आप दे रहे हो, ओके, यानी एक तो नया सॉफ्टवेयर बना के दे रहे हो या एग्जिस्टिंग रेडी सॉफ्टवेयर पे आप कस्टमाइजेशन, एडॉप्टेशन, फिजिबिलिटी स्टडी दे रहे हो या ट्रबल शूटिंग सर्विसेज दे रहे हो, तो वो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। तो इसमें तीन बातें आपको एग्जाम के हिसाब से याद रखना है। कौन सी? कस्टमाइज सॉफ्टवेयर होगा, मतलब आपके हिसाब से बनाया गया होगा तो वो सर्विस supply ऑफ सर्विस कहा गया जाएगा। अगर प्री पैक सॉफ्टवेयर है, आपके हिसाब से नहीं बनाया गया, जैसे क्विक हिल आपके हिसाब से नहीं बनाया गया, रेडी सॉफ्टवेयर बना लिया फिर बेचा गया, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर रेडी सॉफ्टवेयर फिर बेचा गया, तो वो केस में अगर ready software Microsoft Office ready software बेचा तो supply ऑफ गुड्स कहा जाएगा। और licence to use pre pack software, जैसे, अ, इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर आपके लेक्चर का, वो प्री पैक यानी रेडी सॉफ्टवेयर था और हमारे से लाइसेंस की ली जाती है, तो ready software, quick hill, Tally, Tally की लाइसेंस की ली जाती है, टैली आपको बेचा नहीं गया, लाइसेंस के पैसे लिए गए, तो प्री पैक सॉफ्टवेयर के लाइसेंस के पैसे लिए जा रहे हैं तो supply ऑफ सर्विस बोला जाएगा। ओके, अगर अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। यस बेटा, आ, यहाँ पे मैं, आ, मेरी रिवीजन आपको बेनिफिट होती है तो बस आपका भी कुछ यहाँ फर्ज बनता है। मेरे लिए लाइक मत करो, मैं अठारह साल से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आजकल का जमाना ऐसा है कि आपके लाइक पे बाकी स्टूडेंट्स भी देखते हैं, उन्हें लगता है कि ये बहुत अच्छा है और आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे agreeing to an obligation to refrain from an act on और टू टॉलरेट एन एक्ट, मतलब कुछ ना करना उसके लिए पैसा मिल रहा है, ये एक्ट को टॉलरेट करना, ओके, उसका पैसा मिल रहा है, तो कुछ ना करना या एक्ट को टॉलरेट करना, ओके, ये भी supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। और next transfer of rights, okay, transfer of rights in goods, वो भी supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। ये तो था पैरा फाइव। पैरा फाइव के जितने भी कॉन्ट्रैक्ट थे वो supply ऑफ सर्विसेज मानी जाएगी, ठीक है, supply ऑफ सर्विस मानी जाएगी। ओके, और एक कह दूं कि भाई ये रिवीजन है भाई, आइए मैं कोई डाउट और क्वेश्चन आपके सॉल्व करने वाला नहीं हूं। यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स ओके मुझे देखेंगे, मैं सिर्फ सब्जेक्ट से कनेक्ट कर रहा हूं, आपके जो भी डाउट्स है व्हाट्सएप पे पूछिएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे कंपोजिट, अ, पैरा सिक्स, पैरा सिक्स में कुछ composite supply always supply of service बोले जाएंगे। मतलब क्या, आगे एक सेक्शन एट पड़ा होगा नीचे, वो ये कहता है कि अगर कंपोजिट supply goods plus service का, तो जो प्रिंसिपल supply उसमें क्लासीफाई करो। लेकिन शेड्यूल 2 कहता है ना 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 ना, ओके, दो ऐसे supply है उसमें प्रिंसिपल कुछ भी हो, आई रिपीट, प्रिंसिपल कुछ भी हो, वो ऑलवेज supply ऑफ सर्विस माने जाएंगे। फिर कितना भी डोमिनेंट गुड्स हो, कितना भी डोमिनेंट सर्विस हो, supply ऑफ सर्विस ही माने जाएंगे। पहला है works contract. Okay, works contract always supply of service माना जाएगा। भाई वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट यानी क्या? वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन है building, construction, fabrication, completion, erection, installation, fitting outs, improvement, modification, repairs, उसके बाद में मेंटेनेंस, रेनोवेशन, अल्ट्रेशन वगैरह। Okay, of an immovable property, of an immovable property. Okay, इतने स्टूडेंट्स देख रहे हैं, ओके, और सच में अच्छा लग रहा होगा। ओके, तो बटन दबाइएगा, आपको पता है क्या करना है। यस, क्या करना है पता है आपको। तो यहाँ पे ये कॉन्ट्रैक्ट अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी पे होगा तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कहा जाएगा। मतलब क्या, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के लिए ओके ये सारी एक्टिविटी मूवेबल पे नहीं इमूवेबल पे होनी चाहिए, तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कहना कहा जाता है। और वो उसमें गुड्स भी इन्वॉल्व होना चाहिए। I repeat, उसमें गुड्स भी इन्वॉल्व होना चाहिए। ओके, समझ लो, ओके भाई मैंने एक वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट दिया कि तेरा ही गुड्स तेरा ही सर्विस और मेरी लैंड पे इमूवेबल प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी पे तुझे पूरा कंस्ट्रक्शन करना है। कॉन्ट्रैक्ट, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट दोनों का होता है। ओके, गुड्स भी तेरा, सर्विस भी तेरी। सर्विस में construction, fabrication, completion, installation, fitting outs, ये प्लस गुड्स भी तेरा, और इमूवेबल प्रॉपर्टी मेरी, ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट, इसमें गुड्स कितना भी डोमिनेंट हो वो supply ऑफ सर्विस ही कहा जाएगा। और दूसरा रेस्टोरेंट कैटरिंग सर्विस वगैरह, ओके, रेस्टोरेंट कैटरिंग सर्विस वगैरह, तो ये restaurant catering service always supply, अरे यार सॉरी यार, क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है कोई बात नहीं, बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें होती रहती है सेन्योरिटा। ओके, तो अब ऐसे केस में ओके रेस्टोरेंट कैटरिंग और अदर सर्विसेज जिसमें फूड इन्वॉल्व है, फूड कितना भी डोमिनेंट हो, अगर वो मेस होगी, रेस्टोरेंट होगा, कैटरिंग सर्विस होगी, तो वो ऑलवेज supply ऑफ सर्विसेज माना जाएगा। उसके बाद में ये तो हमने देखा पैरा 6 में। ओके, तो ये दो कॉन्ट्रैक्ट के लिए देखना ही नहीं, ओके, कि भाई कितना गुड्स है, प्रिंसिपल क्या, no no no, only supply of services. और अनइनकॉर्पोरेटेड एओपी बीओआई अगर अपने ही मेंबर को गुड्स supply कर रही है तो वो supply ऑफ गुड्स माना जाएगा। इस तरह से हमारा शेड्यूल 2 भी खत्म हुआ। आपके नोट्स के कम से कम ओके कल के और आज के सेशन में 100 पेजेस मैंने कंप्लीट कर दिए, सारे पॉइंट्स इसमें कवर हो गए। बस इसके साथ Questionnaire पढ़ लेना, देख लेना, हो गया आपका। Questionnaire में मैंने बहुत अच्छे से हर हर सब्जेक्ट में बहुत कुछ किया, कि, हर टॉपिक्स पर मैंने सब कुछ कवर किया है। कुछ स्टूडेंट्स को मेरा Questionnaire बल्कि लगता है, बस ये मुझे पता है, लेकिन मैं कहता हूं ये रिवीजन और Questionnaire एक बार पढ़ लो, पूरा अच्छे से हो जाएगा। और अभी पढ़ते पढ़ते कुछ इंपॉर्टेंट मार्क्स या आईसीएआई के क्वेश्चंस या एग्जामिनेशन क्वेश्चंस वो बस नेक्स्ट मंथ में रिवीजन के लिए रखना, क्योंकि इतना बड़ा Questionnaire मैं भी मानता हूं कि बल्कि हो जाएगा, इसलिए अभी सिलेक्शन कर लेना पढ़ते पढ़ते कि आपको नेक्स्ट मंथ में उसमें से क्या पढ़ना है। ठीक है, सही है, चलो ठोको लाइक। ओके, तो यहां पे <clears throat> चलिए दोस्तों, तो ये तो हमने देख लिया यहाँ पे। और उसके बाद में कंपोजिट supply और मिक्स supply, इस पे आते हैं। पहले तो ये क्लास, ये दो सेक्शन 8 हमें दो पर्पस के लिए हेल्प करता है। एक तो कि भाई आपके जब बंडल होते हैं, कंपोजिट supply होते हैं, bundle goods plus goods, goods plus service, service plus service, दो तीन सर्विस मिला के, दो तीन गुड्स मिला के, ओके, गुड्स प्लस सर्विस मिला के ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। तो ये हमें दो चीजों के लिए हेल्प करता है। क्या कि वो supply किस में क्लासीफाई करना, ओके, किस कौन से हेड में जाएगा, गुड्स में जाएगा या सर्विस में जाएगा, और अगर वो जाएगा तो क्या रेट अप्लीकेबल होगा, क्योंकि जो आपका जिसमें क्लासीफाई होगा उसका रेट आपको अप्लीकेबल होगा। तो लॉ क्या कहता है, लॉ ये कहता है कि अगर कंपोजिट supply होगा, ध्यान से सुनिएगा, कंपोजिट supply होगा तो उस, उसमें जो प्रिंसिपल supply, प्रिंसिपल supply मतलब जो डोमिनेंट supply है, ओके, उसमें क्लासीफाई किया जाएगा। और अगर आपका मिक्स supply है तो फिर हाईएस्ट रेट में क्लासीफाई किया जाएगा। ओके, यानी वो बंडल में जिसका हाईएस्ट रेट है उसमें क्लासीफाई कर दिया जाएगा, उसके रेट लिए जाएंगे और वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा उसका, आइदर वो गुड्स होगा तो पूरा कॉन्ट्रैक्ट गुड्स का माना जाएगा, सर्विस होगी तो वो सर्विस का माना जाएगा। अब कंपोजिट supply यानी क्या, एग्जाम के लिए ये डेफिनेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सी बार नोट्स में लिखनी पड़ती है। ओके, ये डेफिनेशन कंपोजिट supply यानी क्या, टू और मोर टैक्सेबल supply, मतलब क्या, जब भी आप कंपोजिट supply कहो तो सारे के supply टैक्सेबल होने चाहिए, मे बी एग्जम्प्ट हो, नील रेट हो, पर टैक्सेबल होने चाहिए, ठीक है, पर उसमें नॉन टैक्सेबल नहीं होगा। टू और मोर टैक्सेबल सप्लाईज होनी चाहिए, नेचुरली बंडल होना चाहिए, मतलब naturally bundle depend on facts of the case, लेकिन वो जनरली मोबाइल के साथ चार्जर, ये नेचुरली बंडल है, चार्जर के साथ मोबाइल नेचुरली बंडल नहीं है, पर मोबाइल के साथ चार्जर नेचुरली बंडल है। ओके, यहाँ पे ए, ए, आ, डोसा के साथ आपको चटनी मिलेगी, नेचुरली बंडल है, वड़ा पाव के साथ मिर्ची मिलेगी, नेचुरली बंडल है। ओके, तो ऐसे केस में naturally bundle supplied in conjunction with each other in ordinary course of business, जिसमें एक supply प्रिंसिपल होना चाहिए, जैसे mobile with charger, okay naturally bundle है, ओके, एक में के साथ supply होते हैं, मोबाइल के साथ चार्जर supply होता है और प्रिंसिपल supply मोबाइल है। इसमें कुछ एग्जाम्पल भी है, जैसे जब भी कोई गुड्स बेचता है तो गुड्स बेचते वक्त okay sale of goods plus transportation plus insurance charges plus packing charges. अब देखो गुड्स है प्लस सर्विसेज है, पर एक बंडल है, ओके, ये नेचुरली बंडल्ड है और उसमें मेन supply गुड्स का है, इसलिए पूरा कॉन्ट्रैक्ट गुड्स के इसमें क्लासीफाई होगा और गुड्स का रेट लिया जाएगा। ओके, उसके बाद में मिक्स supply. मिक्स supply का डेफिनेशन क्या है? मिक्स supply का मतलब ओके टू और मोर इंडिविजुअल supply, अलग अलग supply है, ओके, आप साथ में दे रहे हो पर वो नेचुरली बंडल नहीं है, कंपोजिट supply नहीं है। जैसे ये गिफ्ट पैक है, गिफ्ट पैक आप साथ में दे रहे हो, आप बना के दे रहे हो, इसमें यहाँ पे शैम्पू भी है, परफ्यूम्स भी है, बिस्किट्स भी है, तो मिठाई भी है, ओके, ये एक पैक है और कंबाइंड प्राइस पे दे रहे हो।
तो ऐसे सिचुएशन में इसमें जो हाईएस्ट रेट होगा, जैसे शैम्पू, शैम्पू का हाईएस्ट रेट होगा 28%, तो पूरा गिफ्ट शैम्पू के हेड में क्लासीफाई होगा और शैम्पू का रेट अप्लाई हो जाएगा। अब देखिए बेटा, ओके, मैं आपको कह दूं कि मिक्स supply में अगर आपने ये मिक्स supply का कंसेप्ट कब अप्लाई होता है, जब वैल्यू आपने ओके सिंगल वैल्यू दी है, सिंगल प्राइस दी है, मतलब गुड्स कंबाइन, कभी-कभी क्या होता है आपने गुड्स कंबाइन भी कर लिया पर वैल्यू अलग-अलग दिया है, तो फिर इंडिविजुअल रेट लगाओ। ये कब अप्लाई होगा, जब कंबाइन गुड्स के साथ सिंगल प्राइस है तब अप्लाई किया जाएगा। चलो ये देख लिया हमने कंपोजिट और मिक्स supply. इस तरह से हमारा सेक्शन 7 और सेक्शन 8 कंप्लीट होता है। मजा आया आपको तो ठोको लाइक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता हूं बेटा सीबीआईसी के इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन। ओके, इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन चलो देख लेते हैं फटाफट। <clears throat> पहला, पहला क्लैरिफिकेशन ये है, यहां पे ध्यान से देखिएगा। हाँ, ये क्लैरिफिकेशन ये है बेटा कि, अ, इंटरस्टेट मतलब, अ, deemed distinct person, deemed distinct person में जब फ्री गुड supply होता है तो उसके ऊपर विदाउट कंसिडरेशन तो वो supply माना जाता है। तो सवाल ये था कि अगर समझ लो ट्रक मेरा है और मेरा कन्वेंस गुड्स लेके ओके मेरे ही ब्रांच पे जा रहा है, गुड्स लेके मेरे ही ब्रांच में जा रहा है, तो वो कन्वेंस में जैसे ट्रक हो ट्रेन हो, वो कन्वेंस में गुड्स पे तो supply आएगा, पर क्या वो कन्वेंस, क्योंकि कन्वेंस भी मूवेबल है, तो क्या वो कन्वेंस भी supply माना जाएगा? तो क्लैरिफिकेशन आया नहीं। अगर कोई कन्वेंस कैरिंग गुड्स या पैसेंजर्स है तो वो कन्वेंस जो गुड्स और पैसेंजर को लेके जा रहा है वो supply ऑफ गुड्स भी नहीं माना जाएगा और supply ऑफ सर्विस भी नहीं माना जाएगा और नो जीएसटी। बहुत अच्छे से एक एक लाइन में मैंने ये क्लैरिफिकेशन दे दी है, यानी ये क्लैरिफिकेशन आपको इतने हेल्प करेंगे, very short and sweet. Okay, एक एक लाइन में खत्म कर दिया है। एग्जाम के पहले ये पढ़ लिया, हो गया बॉस आपका। लेकिन अगर कोई कन्वेंस, कभी-कभी क्या होता है रिपेयरिंग हब होता है, समझ लो मेरा ट्रैवलिंग बिजनेस है, मेरा गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, मेरे ट्रक जो है, मेरे पास 500 ट्रक है और वो 500 ट्रक का रिपेयरिंग हब मैंने यहाँ पे मुंबई में रखा हुआ है। तो अब पूरे इंडिया के ट्रक, पूरे एयरक्राफ्ट है, इंडिगो के एयरक्राफ्ट है, वहां आते रिपेयरिंग के लिए। तो मेरी ब्रांच में, मेरी ब्रांच में रिपेयरिंग के लिए जा रहे हैं, इवन दो वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहे होगे, पर वो कन्वेंस पे जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन हाँ, वो ब्रांच जो रिपेयर सर्विस देगी वो डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन में रिपेयर सर्विस पे जीएसटी आ सकता है।
और थर्ड, अगर मेरे कन्वेंस फर्दर सेल के लिए जा रहे हैं, जैसे मैं टाटा मोटर्स हूं और मैं बसेस बनाता हूं, ट्रक बनाता हूं, अशोक लेलैंड है, मैं ट्रक बनाता हूं और वो बेचने के लिए जा रहा है, फर्दर supply के लिए जा रहा है, तो जिस पे जीएसटी आएगा। सेकंड क्लैरिफिकेशन भी वही बेस पे। बहुत सी बार क्या होता है बेटा, कन्वेंस के साथ इक्विपमेंट भी जाता है, क्रेन जा रही है, कोई मशीन जा रही है, कोई ड्रिलिंग मशीन जा रही है। तो अब बात कन्वेंस की नहीं है, उसके साथ जो लगे हुए इक्विपमेंट्स है उसका क्या होगा, क्योंकि वो भी एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में जा रहे हैं जो सेपरेटली रजिस्टर्ड है। तो सेम आंसर है, सेम क्लैरिफिकेशन है कि वो जो इक्विपमेंट टूल्स है, स्पेयर पार्ट्स है, जो आपके कन्वेंस के साथ जा रहे हैं कोई आपके ही ब्रांच में कोई सर्विस देने के लिए, वो भी जब मूव हो गए तो जीएसटी नहीं आएगा, लेकिन वो रिपेयरिंग के लिए जा रहे हैं तो जीएसटी आएगा, या फर्दर supply के लिए जा रहे हैं तो जीएसटी आएगा। एग्जैक्टली सेम क्लैरिफिकेशन इसके लिए दिया है। उसके बाद में ये हमने देख लिया है ओके कि स्टॉक ट्रांसफर पैरा थ्री, इसलिए इसमें इसको फिर से नहीं पढ़ाऊंगा। स्टॉक ट्रांसफर पैरा थ्री में ध्यान ध्यान से सुनिएगा, अगर प्रिंसिपल अपने एजेंट को स्टॉक ट्रांसफर कर रहा है और एजेंट अपना इनवॉइस बना रहा है, आगे ओन इनवॉइस बना रहा है, तो पैरा थ्री का एजेंट माना जाएगा और प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में जो स्टॉक ट्रांसफर हो गया उस पर जीएसटी आएगा। लेकिन वो अपना इनवॉइस नहीं बना रहा है एजेंट, प्रिंसिपल का ही इनवॉइस बना रहा है, तो वो सिचुएशन में यहां पे प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में जो स्टॉक ट्रांसफर हुआ उस पर जीएसटी नहीं आएगा। ये हमने देखा था। सिमिलर लाइन पे डेल क्रेडिट एजेंट का है। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाइए, okay servicing of car. Okay एक क्लैरिफिकेशन था सर्विस का, जब कोई कार की सर्विस करता है, ध्यान से सुनिएगा, जब कोई कार की सर्विसिंग करता है तो गुड्स प्लस सर्विस, यानी हो सकता है वो अपने पास का गुड्स भी लगा रहे और सर्विस भी लगाए, तो अगर इसकी वैल्यू सेपरेटली बताई गई, आई रिपीट, इसकी वैल्यू सेपरेटली बताई गई तो उस पर सेपरेट वैल्यू पे जीएसटी आएगा। ओके, वो कंपोजिट supply नहीं माना जाएगा, सेपरेट वैल्यू पे जीएसटी आएगा। उसके बाद में डिस्प्ले ऑफ नेम प्लेट, ये ये क्लैरिफिकेशन मैं बता देता हूं। ओके, इसके चार पॉइंट आए तो एग्जाम में लिख लेना। क्या है कि अगर मैंने कोई चैरिटेबल ट्रस्ट को डोनेट किया, ओके, और डोनेशन में उन्होंने डोनेट किया और मैंने कहा कि जय एक रूम मेरे नाम से बनाओ आप, तो उन्होंने रूम तो बनाया और उसके ऊपर वी स्मार्ट लिखा, ओके भाई ये वी स्मार्ट के डोनेशन से बनाया गया, स्पेशल थैंक्स। तो अब क्या होगा कि क्या वो मेरा नाम यूज करके मुझे सर्विस दे रहा है, मेरी नेम प्लेट लगा रहा है, तो क्या ये डोनेशन पे जीएसटी आएगा? तो लॉ ये कहता है कि नहीं। ओके, अगर डोनेशन का object as a token of gratitude है या public recognition of donor act of philanthropy है, जिसमें पब्लिसिटी या एडवर्टाइजमेंट करने का इंटेंशन नहीं है, as a token of gratitude है, तो ये वर्ड बड़े इंपॉर्टेंट है। Expression of gratitude, public recognition as a donors act of philanthropy है और उसमें वो जो है एडवर्टाइजमेंट का इंटेंशन नहीं है, तो ऐसे केस में ओके वो supply ऑफ सर्विस नहीं माना जाएगा और जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर आपने डोनेशन दिया और उसका वो एडवर्टाइजमेंट करके दे रहे हैं ओके आपके डोनेशन का, तो फिर जीएसटी आ जाएगा, वो माना जाएगा supply फॉर कंसिडरेशन। लेकिन वॉलंटरी डोनेशन जिसमें आपकी वो पब्लिसिटी नहीं कर रहे हैं, तो वॉलंटरी डोनेशन पे जीएसटी नहीं आएगा।
नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा जेवी। अब जेवी में मैं आपको समझा देता हूँ। ओके, समझ लो दो पर्सन मिलके एक जेवी बना रहे हैं, ज्वाइंट वेंचर बना रहे हैं। तो ये ज्वाइंट वेंचर में जो वो कैश कंट्रीब्यूशन करेंगे, मतलब भाई जेवी बना रहे तो कुछ कैपिटल तो डालेंगे, तो वो जो कैश कंट्रीब्यूशन करेंगे उसके ऊपर सर्विस टैक्स, वो सर्विस नहीं मानी जाएगी और जीएसटी नहीं माना जाएगा क्योंकि वो ट्रांजेक्शन इन मनी है। लेकिन एक समझ लो जेवी का एक पार्टनर है, वो बोलता है कि मेरे पास पैसा नहीं है, लेकिन हाँ ओके मैं वर्क जरूर करूंगा, एज अ वर्किंग पार्टनर तुम्हारे जेवी का बन जाऊंगा। ओके, तो हाँ अब उसका जो कंट्रीब्यूशन है वो कैश में नहीं है, इन मनी नहीं है, वो अगेंस्ट सर्विस है, अगेंस्ट supply ऑफ सर्विस है, गुड्स है, और जिसके वजह से वो जेवी को supply कर रहा है, तो वो सिचुएशन में उसने जो भी सर्विस दी या जो भी यहाँ पे गुड्स दिया वो सर्विस माना जाएगा और वो उसका कंट्रीब्यूशन जो है जीएसटी आएगा। या जेवी मेंबर को सर्विस दे रहा है या मेंबर जेवी को सर्विस दे रहा है तो वो supply ऑफ सर्विस माना जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी आएगा। ओके, तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इनको अंडरलाइन कर लेना। चलिए टेनेंसी प्रीमियम, अब ये टेनेंसी प्रीमियम वाला समझ लो बेटा। ओके, टेनेंस इंपॉर्टेंट ये है कि महाराष्ट्र में ओके, आ, यहाँ पे पगड़ी चार्जेस, स्टैम्प, उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगती है। जैसे ओके यहाँ पे आ, आ, मेरे पास कोई बिल्डिंग है तो दो, दो मिनट में समझ लेना कि भाई टेनेंसी राइट्स दी है। ओके, तो वो पहली बात तो जो टेनेंसी राइट है उसे सेल ऑफ बिल्डिंग नहीं माना जाएगा, और शेड्यूल 3 में ओनली सेल ऑफ बिल्डिंग जो है वो एक्सक्लूड किया है। टेनेंसी राइट्स ओके ये शेड्यूल 2 के हिसाब से, पैरा 2 के हिसाब से supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन आगे हम देखेंगे रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल ड्वेलिंग ये एग्जाम्प्ट है। ओके, तो अब देखिए transfer of tenancy rights against the consideration of tenancy premium, incoming tenant, अब जो नया टेनेंट आ रहा है और उससे हम टेनेंसी प्रीमियम ले रहे हैं तो वो टैक्सेबल है। ओके, न्यू टेनेंट है, ओके वो भी टैक्सेबल है। और जो टेनेंट छोड़ के जा रहा है, हाँ, पर वो अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी का होगा तो वो एग्जाम्प्ट है। ओके, टेनेंसी प्रीमियम अगर रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी का होगा तो एग्जाम्प्ट है। और आउटगोइंग टेनेंट है, बहुत सी बार क्या होता है कि जो टेनेंट छोड़ के जा रहा है, ओके, छोड़ने का हम उसको प्रीमियम देते हैं कि भाई तू 20 लाख ले, छोड़ ये प्रॉपर्टी को, तो अगर वो छोड़ के जा रहा है, अपने राइट सरेंडर कर रहा है, तो वो इवन दो उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगती है, कम ऑन, इवन दो उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगती है पर उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, तो लास्ट में मैंने लिखा है कि इवन दो आप स्टैम्प ड्यूटी और registration, sorry, even though stamp duty लगती है पर जीएसटी आएगा। और लास्ट में मैंने कहा है कि जस्ट स्टैम्प ड्यूटी देना, इसका मतलब आप टेनेंसी प्रीमियम से नहीं बच सकते। तो देखो फटाफट पॉइंट्स में मैंने लिखा है, आपने पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। भाई ये तो सुपर फास्ट रिवीजन है, मैं जितना कर सकता हूं कर दूंगा, समझाने नहीं बैठा हूं, मैं रिवाइज करने बैठा हूं, ठीक है। Is GST leviable on fees और amount charge by consumer dispute redressal commission, मतलब क्या कंज्यूमर कोर्ट, क्या कंज्यूमर कोर्ट ये शेड्यूल 3 में, ओके, पैरा 2 में कोर्ट के डेफिनेशन में आएगा, क्योंकि कंज्यूमर कोर्ट जो है आपसे चार्जेस लेता है, आपसे ओके, आपसे रजिस्ट्रेशन कंप्लेंट चार्जेस लेता है, पेनल्टी लेता है, डिपॉजिट लेता है, बहुत सारी, अ, अमाउंट लेता है। तो ये जो कंज्यूमर कोर्ट है, क्या ये कोर्ट के स्कोप में आएगा, शेड्यूल 3 में एक्सक्लूड होगा? तो answer is yes. Consumer court even though direct court नहीं है, पर जहाँ तक देखा जाए बट वो ट्रिब्यूनल जैसा है, कोर्ट जैसा है, तो सीबीआईसी ने क्लैरिफिकेशन दिया कि यस, कंज्यूमर कोर्ट की सारी सर्विसेज ये एज अ कोर्ट मानी जाएगी, ओके, और शेड्यूल 3 में कवर होगी, जिसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा दोस्तों। तो चलिए ये हमने क्लैरिफिकेशन देख लिया। अब आगे देखिए बेटा, दो मिनट। उसके बाद में हाँ, प्रिंटिंग वाला क्लैरिफिकेशन आपको याद होगा तो बुक्स, पैम्पलेट, ब्राउचर प्रिंटिंग होगा, बुक्स की, पैम्पलेट की ब्राउचर प्रिंटिंग होगी। तो समझ लो मैं प्रिंटर हूं और आपको पूरी बुक बना के दे रहा हूं, ब्राउचर्स बना के दे रहा हूं, तो ये जो है डोमिनेंट कॉन्ट्रैक्ट, इसमें goods, uh, sorry, dominant contract service का है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपकी है, आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यूज करके मैं book printing, brochure, annual report बना के दे रहा हूं, तो वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट प्रिंसिपल supply जो होगा, मतलब ही ओके supply ऑफ सर्विस माना जाएगा। क्यों? क्योंकि हाँ वो कॉन्ट्रैक्ट जो है मेरी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है, मेन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपकी है, लेकिन इन्वोलप, लेटर कार्ड एक्सेट्रा, ओके, ये supply ऑफ गुड्स माना जाएगा, क्योंकि प्रीडोमिनेंट कॉन्ट्रैक्ट उसमें जो है ओके वो आपका सिर्फ लोगो लगा रहा हो, आपका सिर्फ लोगो लगा रहा हो, okay, letter card, printed design, logo वगैरह एक्सेट्रा, ओके, तो बुक्स वगैरह होगा तो supply of service, envelope letter card वगैरह होगा तो supply ऑफ गुड्स। हाँ, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट पब्लिशर के साथ हुआ हो, ध्यान सुनिएगा, आपका कॉन्ट्रैक्ट पब्लिशर के साथ हुआ हो कोई भी बुक के लिए जिसके वो लिए वो रॉयल्टी दे रहा है, तो पब्लिशर जब प्रिंट करके बेचेगा तो वो supply ऑफ गुड्स माना जाएगा। तो इस तरह से अगर आप पढ़ो तो मैंने बहुत सिंपल और स्वीट यहाँ पे सारे क्लैरिफिकेशन, इसमें इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन ले लिए हैं। और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर जो है, ये chapter concept of supply and होता है, कॉन्सेप्ट ऑफ supply एंड होता है। मजा आया होगा तो ठोको लाइक, बस यही समझ लो यहाँ पे। और मेरे लिए नहीं, जो यहाँ पे स्टूडेंट्स और देखना चाहते हैं, आप और सर्कुलेट करना चाहिए चाहते हो, सर्कुलेट करो इस लिंक को, ये playlist को, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट ले सके। चलिए दोस्तों, हाँ अब मैं फिर से बता दूं, आपको ये सारे चार्ट्स कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, मेरा लेक्चर 00 इंट्रो या लेक्चर 01 देखो, मैंने स्टार्टिंग में आप उसमें सब कुछ बता दिया है। आपको हमारे सर्वर पे लॉगिन करना पड़ेगा, ओके, वो सर्वर पे लॉगिन, अभी सर्वर में कुछ प्रॉब्लम है, तब तक टेलीग्राम लिंक में मैं चार्ट्स प्रोवाइड कर दूंगा। नेक्स्ट रिवीजन हमारी आरसीएम पे होगी, तो आरसीएम की रिवीजन जरूर देखिएगा, बड़ी इंटरेस्टिंग और मजेदार रिवीजन है। उसका भी चार्ट जो है आ, मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, तब तक तो सर्वर हमारा सही हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों हाँ, और Questionnaire वीडियो जो है, और Questionnaire वीडियो जो है बेटा, ओके, बस अभी फाइनल का Questionnaire वीडियो आधी घंटे में यूट्यूब पे अपलोड करके उसकी Playlist इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा, या आपको उसका जो है लिंक भी मिल जाएगा Questionnaire वीडियो का। डन। तो हाँ, और मैं आप सबको कह दूं, think GST think Vishal sir ये चैनल सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन ऑन रखिए, अदरवाइज आप इस रिवीजन से मिस हो जाओगे और ये लेक्चर्स यूट्यूब पे रहेंगे। ठीक है, done, okay. So thank you, thank you to all of you. CA inter का Questionnaire कल मॉर्निंग तक अपलोड हो जाएगा, कल मॉर्निंग तक अपलोड हो जाएगा पहला से, पहला सेशन। और डिजिटल बुक की लिंक मैंने Questionnaire की डिजिटल बुक, जिसे जीनी बुक हम कहते हैं, इंडिया में फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि डिजिटल बुक आपको विथ वीडियो असिस्टेंस दी जा रही है, और ये सिर्फ वी स्मार्ट में जीएसटी से मैंने स्टार्ट किया है, आज तक किसी ने नहीं किया है। ओके, और वो जीनी बुक भी आपको लिंक टेलीग्राम में दे दी गई है। डन, ओके दोस्तों, बाय। हाँ, कल सेशन नहीं होगा, कल सेशन नहीं होगा, अब मंडे को होगा। संडे को बेटा मैं रेस्ट लेता हूं, तो अब मंडे को सेशन होगा। और मैं ये कह दूं, CA Inter का क्वेश्चन है इस बार का कंप्लीटली नया है, इसलिए CA Inter के स्टूडेंट हमारे वेबसाइट से Questionnaire बाय करें। मैंने अभी गिफ्ट गिव अवे प्राइस पे रखा है, इसलिए वेबसाइट पे फटाफट जाए, नया Questionnaire बाय कर ले, तब तक आप डिजिटल बुक यूज कर सकते हो। थैंक यू। ठीक है, कस्टम्स का भी रिवीजन करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का, डोंट वरी, मैं बैठा हूं। इस बार 80 पार, लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा। Thank you.